नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल एग्जाम किंग पर। एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। डियर स्टूडेंट्स, मैं आपके लिए लेकर आई हूँ जीके के टॉप 50 क्वेश्चन जो बार बार आपसे एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करो, जहां पर भी आपसे जीके के क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं, तो इस वीडियो के माध्यम से हम आपको जो क्वेश्चन कराने वाले हैं वो आपके लिए बड़े ही यूजफुल और बड़े ही उपयोगी रहने वाले हैं। डियर स्टूडेंट्स, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करें, हमारे साथ पहली बार जुड़े हैं, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को जरूर से जरूर प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए डियर स्टूडेंट्स, स्टार्ट करते हैं आज की क्लास और जुड़ते हैं अपने फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। डियर स्टूडेंट्स, सभी से मेरी रिक्वेस्ट है कि प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा ताकि आपको जो भी डाउट है वो साथ साथ क्लियर होते चलें। चलिए देखिएगा, आज का आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, राज्यपाल को उनके पद की शपथ कौन दिलाता है? राज्यपाल को उनके पद की शपथ कौन दिलाता है? डियर स्टूडेंट्स, ऑप्शन ए उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश राज्यपाल को उनके पद की शपथ दिलाते हैं। ए रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका सेकंड, देखिएगा, रोरिंग फोर्टेज है, क्या है डियर स्टूडेंट्स? राइट आंसर होगा यहाँ पर आपका ऑप्शन बी, पश्चिमी हवाएं हैं। क्या है? पश्चिमी हवाएं हैं। बी रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका, नेक्स्ट देखिएगा, जयगढ़ किला कहाँ पर स्थित है? जो जयगढ़ का किला है डियर स्टूडेंट्स, वो कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन डी जयपुर होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है डियर स्टूडेंट्स, नेक्स्ट देखिएगा, भारत में नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारत में नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है डियर स्टूडेंट्स? ऑप्शन बी राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। बी रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका, नेक्स्ट देखिएगा, ध्यानचंद नाम किस खेल से संबंधित है? ध्यानचंद नाम कौन से गेम से, कौन से खेल से संबंधित है dear students? Option B hockey होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है डियर स्टूडेंट्स, नेक्स्ट देखिएगा, गुलिवर्स ट्रेवल्स को किसने लिखा था? गुलिवर्स ट्रेवल्स को किसने लिखा था dear students? Option A Jonathan Swift, A रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है, नेक्स्ट देखिएगा, अंतरिक्ष में कदम रखने वाला प्रथम यानी कि पहला व्यक्ति कौन है?
राइट आंसर होगा यहाँ पर आपका ऑप्शन डी यूरी गागरिन। याद रखिएगा, अंतरिक्ष में कदम रखने वाला प्रथम पहला व्यक्ति यूरी गागरिन थे। डी रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका, स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल एवं अंतिम वायसराय कौन था dear students? Option B Lord Mountbatten, B रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका, बंगाल का शोक किस नदी को कहा जाता है? बंगाल का शोक कौन सी नदी को कहा जाता है डियर स्टूडेंट्स? ऑप्शन सी दामोदर नदी को बंगाल का क्या कहा जाता है? शोक कहा जाता है। सी रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका, प्याज, आलू और अदरक किसका उदाहरण है? किसका उदाहरण है डियर स्टूडेंट्स? ऑप्शन सी तने का उदाहरण है। सी रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका, लाल बहादुर शास्त्री की समाधि किस नदी के किनारे स्थित है? कौन सी नदी के किनारे पर स्थित है लाल बहादुर शास्त्री की समाधि? राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी यमुना। बी रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है प्यारे बच्चों, कावेरी नदी किस ओर बहती है? जो कावेरी नदी है वो डियर स्टूडेंट्स किस ओर बहती है? पूर्व की ओर बहती है। ए रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका, कौटिल्य का असली नाम क्या था? कौटिल्य का असली नाम क्या था डियर स्टूडेंट्स? ऑप्शन बी विष्णुगुप्त था। कौटिल्य का असली नाम विष्णुगुप्त था। बी रहेगा आपका राइट आंसर। फोर्टीन देखिएगा, शेषनाग झील किस राज्य में स्थित है? जो शेषनाग झील है वो कौन से राज्य में स्थित है? ऑप्शन ए जम्मू कश्मीर होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका, प्रोटीन का उच्चतम स्रोत निम्नलिखित में से क्या है? प्रोटीन का उच्चतम स्रोत निम्नलिखित में से क्या है? ऑप्शन सी सोयाबीन है डियर स्टूडेंट्स। सी रहेगा आपका राइट आंसर। याद रखिएगा सोयाबीन में प्रोटीन उच्चतम मात्रा में पाया जाता है। नेक्स्ट है आपका सिक्सटीन, किस तिथि को दिन रात बराबर होते हैं? कौन सी तिथि को, कौन सी डेट को दिन रात बराबर होते हैं, एक समान होते हैं? राइट आंसर होगा ऑप्शन सी 21 मार्च को। 21 मार्च को दिन और रात बराबर होते हैं। सी रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है, महात्मा गांधी का जन्म किस वर्ष हुआ था? महात्मा गांधी का जो जन्म है डियर स्टूडेंट्स वो हुआ था अठारह सौ उनहत्तर में। डी होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका, नेक्स्ट देखिएगा, चंद्रमा पर कदम रखने वाला पहला मनुष्य था।
चंद्रमा पर कदम रखने वाला जो पहला मनुष्य था वो था option B Neil Armstrong. B रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका बे, बेगम अख्तर संबंधित है। बेगम अख्तर किससे संबंधित है डियर स्टूडेंट्स? राइट आंसर रहेगा यहाँ पर आपका ऑप्शन बी शास्त्रीय गायिका, बी होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका सुब्रोतो कप किस खेल से संबंधित है? कौन से खेल से संबंधित है? राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए फुटबॉल से संबंधित है। ए होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका भारतीय पेट्रोलियम संस्थान कहाँ पर स्थित है? भारतीय पेट्रोलियम संस्थान डियर स्टूडेंट्स ऑप्शन ए देहरादून में स्थित है। नेक्स्ट है आपका भारत का राष्ट्रीय वृक्ष क्या है? भारत का राष्ट्रीय वृक्ष बरगद है डियर स्टूडेंट्स, सी रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका सात पहाड़ियों का शहर किसे कहा जाता है? सात पहाड़ियों का शहर डियर स्टूडेंट्स रोम को कहा जाता है। डी रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका लाल बहादुर के समाधि स्थल को किस नाम से जाना जाता है? लाल बहादुर के समाधि स्थल को किस नाम से जाना जाता है dear students? Option C Vijay Ghat, C रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की जो स्थापना है वो की थी dear students option B Madan Mohan Malviya ने। बी रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है उत्तरी गोलार्ध में सबसे लंबा दिन किस तिथि को होता है? उत्तरी गोलार्ध में जो सबसे लंबा दिन है डियर स्टूडेंट्स वो किस तिथि को होता है? ऑप्शन सी 21 जून को। उत्तरी गोलार्ध में सबसे लंबा दिन 21 जून को होता है। सी रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका women and men in my life के लेखक कौन है डियर स्टूडेंट्स? राइट आंसर रहेगा यहाँ पर आपका ऑप्शन ए खुशवंत सिंह, ए रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका गगन नारंग किस खेल से संबंधित है? गगन नारंग कौन से खेल से संबंधित है डियर स्टूडेंट्स? राइट आंसर रहेगा यहाँ पर आपका ऑप्शन डी निशानेबाजी से संबंधित है गगन नारंग डियर स्टूडेंट्स, डी होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका, नेक्स्ट देखिएगा एलिस इन वंडरलैंड किसके द्वारा लिखी गई है? एलिस इन वंडरलैंड किसके द्वारा लिखी गई है dear students? Option A Lewis Carroll, A रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका विश्व की संसार की सबसे ऊंची इमारत कौन सी है? कौन सी है डियर स्टूडेंट्स विश्व की सबसे ऊंची इमारत? राइट आंसर रहेगा यहाँ पर आपका option D Burj Khalifa, D रहेगा आपका राइट आंसर। चलेगा नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर आपके लिए नेप्थलीन का मुख्य स्रोत क्या है? क्या है डिस्टेंस? ऑप्शन सी तारकोल है, सी रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका रूस का संघीय अंतरिक्ष एजेंसी का नाम क्या है? जो रूस की संघीय अंतरिक्ष एजेंसी है डिस्टेंस, उसका नाम क्या है? ऑप्शन सी होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका थर्टी थ्री देखिएगा, भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति कौन थे? भारत के प्रथम पहले उपराष्ट्रपति कौन थे? Difference option D S Radhakrishnan थे, डी रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट आपका गोवा राज्य की राजधानी कहाँ है? गोवा राज्य की जो राजधानी है वो है पणजी, ऑप्शन ए पणजी यहाँ पर आपका क्या होगा? राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है आपका गरबा किस राज्य की नृत्य शैली है? गरबा कौन से राज्य की नृत्य शैली है? ऑप्शन सी गुजरात की, सी होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका गेट का मुख्यालय है जो वो कहाँ पर स्थित है? डियर्स राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए जेनेवा, ए रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट आपका थर्टी सेवन, विटामिन बी वन की कमी से कौन सा रोग होता है? विटामिन बी वन की कमी से याद रखिएगा डियर स्टूडेंट्स कौन सा रोग होता है? बेरी बेरी नामक रोग होता है, डी होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका, नेक्स्ट देखिए थर्टी एट क्वेश्चन है, शिवाजी की ताजपोशी कहाँ की गई थी? शिवाजी की ताजपोशी कहाँ पर की गई थी डियर स्टूडेंट्स? ऑप्शन सी रायगढ़ में की गई थी शिवाजी की ताजपोशी, सी होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है महमूद गजनवी ने भारत पर कितनी बार हमला किया था? महमूद गजनवी ने याद रखिएगा भारत पर सत्रह बार हमला किया था डियर स्टूडेंट्स, बी होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका श्रीलंका को पहले किस नाम से जाना जाता था? श्रीलंका को पहले कौन से नाम से जाना जाता था? ऑप्शन सी सिलोन, सी रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका सापेक्ष घनत्व की इकाई क्या है? सापेक्ष घनत्व की जो इकाई है वो है ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर, ए होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है भारत किस वर्ष संयुक्त राष्ट्र से जुड़ा? भारत किस वर्ष संयुक्त राष्ट्र से जुड़ा था? ऑप्शन सी 1945 में, 1947, सी रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका भारत सरकार द्वारा किस वर्ष भारतीय रिजर्व बैंक को अधिकार में लिया गया?
कब लिया गया था डियर स्टूडेंट्स? ऑप्शन बी 1948 में। 1948 में भारत सरकार द्वारा भारतीय रिजर्व बैंक को अधिकार में ले लिया गया था, तो बी होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका, नेक्स्ट देखिएगा 44 क्वेश्चन, पूर्ण स्वराज्य का प्रस्ताव भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस वार्षिक सत्र में पारित किया गया था डियर स्टूडेंट्स? राइट आंसर रहेगा यहाँ पर आपका ऑप्शन डी लाहौर होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका, रॉकेट किस सिद्धांत पर कार्य करता है? जो रॉकेट है वो कौन से सिद्धांत पर कार्य करता है डियर स्टूडेंट्स? ऑप्शन बी स्वेग संरक्षण के सिद्धांत पर, बी होगा आपका राइट आंसर। 46 देखिएगा, बंगाल में पाल रज राजवंश का संस्थापक कौन था? बंगाल में पाल रा, राजवंश का जो संस्थापक था वो था ऑप्शन ए गोपाल, ए रहेगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में कितने सदस्यों को मनोनीत किया जा सकता है? राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में कितने सदस्यों को, कितने मेंबर्स को मनोनीत किया जा सकता है डियर स्टूडेंट्स? राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी 12 को, 12 को, सी होगा आपका राइट आंसर। 48 है आपका, इजराइल की मुद्रा क्या है? तो याद रखिएगा डियर स्टूडेंट्स, इजराइल की जो मुद्रा है वो सेकेल है, डी होगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका, नेक्स्ट देखिएगा 49 क्वेश्चन, प्रसिद्ध पवित्र हिंदू तीर्थ स्थान अमरनाथ किस राज्य में स्थित है? कौन से राज्य में स्थित है? ऑप्शन ए जम्मू कश्मीर में स्थित है, ए रहेगा आपका राइट आंसर। चलिए आज का आपका लास्ट क्वेश्चन देखिएगा, रसोई घर में इस्तेमाल होने वाले नमक का रासायनिक नाम क्या है डियर स्टूडेंट्स? रसोई घर में इस्तेमाल होने वाले नमक का जो रासायनिक नाम है वो है option C sodium chloride, C रहेगा आपका राइट आंसर। तो डियर स्टूडेंट्स ये थे आज के आपके, आपके जीके के टॉप 50 क्वेश्चन जो बार-बार आपसे एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। तो डियर स्टूडेंट्स अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करें, हमारे साथ पहली बार जुड़े हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को जरूर से जरूर प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए डियर स्टूडेंट्स मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में कुछ और महत्वपूर्ण क्वेश्चनों के साथ। तब तक डियर स्टूडेंट्स सभी को जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम एंड टेक केयर।